जैसे क्रिश्ण जियोतिस जीवन और ध्यात्म चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के वीडियों बात करेंगे 16 अक्टूंबर 2020 बुधवार के संपुन विस्तत पंचांग की अथा आप वीडियों के इंतरत पने रहें वो पंचांग की संपुन जानकरी तरात करें अब जा सुर्योदेवा सुर्यास्त चंद्रोदेवा चंद्रास्त यही पंचांग का मूलाता है आईये अब सुरू करते आज का पंचांग इससे पहले आज आज आप सभी को सुपदिन की मंगल में शुरूप काम नहीं आज विक्कम संबत दोजार इक्यासी सक संबत ओगनिश्व चियानिस आस्विनमास सुकलपपक्स चतुरदसी चोदस वारबुदवार तारिक सोड़ा अक्टॉमबर दोजार चोईसे आज पूरे दिन रात मीन का चनरमा रहेगा अब नक्षत्र शाम को साथ बचकर अठारा मिन तक उत्रा भादरपद नक्षत्र रहेगा फिर उसके बाद में गंड मूल रेवती नक्षत्र लगेगा अब योग सुबह 10 बचकर 9 मिनद तक द्रूग योग रहेगा फिर उसके बाद में व्यागात योग लगेगा अब करन सुबह 10 बचकर 33 मिनद तक गरकन रहेगा फिर उसके बाद में वनिज करन लगेगा अब बंगला तारिक, आज बंगला आस्विन मास की 31 तारिक है, अब अगनीवास, आज अगनीवास पुर्थी पर होने से हवन के लिए सुब रहेगा, अब भद्रा, रात्री में 8 बज कर 41 मिनट से भद्रा प्रारंब होगी, अब पंचक, आज पंचक का चौथा दिन है, अब सर्द पुर्णीमा, आज सर्द पुर्णीमा की रात्री को चंद्र के शीतल चांद्री में खेर रखकर उस अमरत युक्त, खेर को खाने से स्वास्ते उत्तम रहता है, अब रवियोग, शाम को 7 बज कर 18 मिनट पर रवियोग शमात होगा, अब नामाग सर्व रासी, आज जन में बच्छों के नक्षद का पाया होगा, लोहे का पाया, वह अनमतानुसार तामवे का पाया, अब बात करते हैं आस्विन मास की, आज आस्विन मास का 29 वा दिन है, आज रास की सर्द पुर्णीमा है, भगवान राधे क्रश्न का पूजन कर सर्द रात्री में गोद अमरती युक्त, खीर का भोग लाका कर फिर शेवन करें, अब रितू कौन सी है? अब इस सर्द रितू है, वह सूर्द रक्षिनान है, अब आज काते होगार, आज सर्द पुर्णीमा व्रत है, खीर पान पुर्णीमा है, कोजागरी व्रत है, लक्षमी चंदर पूजा है, वह विश्व खाद्य दिवश भी आज है, अब कल का तोहर, कल तुला शंक्रांती है, वस्री वालमिकी जी वह परासर जेनती भी है, और कार्तिक स्रान कल से प्रारंभ हो रहा है, अब सुर्योदे वह सुर्यास, आज सुर्य उदे होगा सुबच 6 बचकर 41 मिनट पर, वह सुर् दिन को 10 बचकर 18 मिनट से, दोफर में 12 बचकर 23 मिनट पर शुप का चुगणिया रहेगा, अब रहुकाल, आज रहुकाल है दोफर में 12 बचकर 6 मिनट से, एक बचकर 32 मिनट पर रहुका देगा, राव कलमी को विशुप करनी होता है अब दिशासुल आज उत्तर दिशा में दिशासुल होने से उत्तर दिशा की यात्रा को टाले अगर आवशक हो तो भगवान को पुष्व चढ़ा कर या पुष्व साथ में रख कर यात्रा करे परन्तु आज पच्छिम दिशा में यात्रा करना सुब रहेगा तो दोस्तों ये था आज का विश्व संपुर्ण बंज्ञंग कल के संपुर्ण बंज्ञंग के लिए आप जुड़े रहे आपके अपने जोते चीवन और द्यात्म चैनल से जैसी कृष्ण